Welcome students in current affairs. So आज है 21 मई 2020 और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं 21 मई 2020 की मोस्ट इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS. तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किसने psycho social impact of pandemic and lockdown and how to cope with पर सात शीर्षक लॉन्च की है? तो ये लॉन्च किया गया है डॉक्टर श्री रमेश पोखरियाल निशंक के द्वारा। शीर्षक का नाम है psycho social impact of pandemic and lockdown and how to cope with. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अच्छा, इसको ये भी जान लेते हैं किसने इसको प्रकाशित किसने किया है। तो इसको प्रकाशित किया है national book trust of India के द्वारा। तो ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि psycho social impact of pandemic and lockdown and how to cope with को किसने प्रकाशित किया है। तो इसको प्रकाशित किया है national book trust of India ने। और इसको लॉन्च किसने किया है? तो लॉन्च किया गया है श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी के द्वारा, जो एचआरडी मिनिस्टर भी हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने संग्रहालयों का पुनर्जीवन और सांस्कृतिक स्थल विषय पर एक वेबिनार की मेजबानी की है? तो संग्रहालयों का पुनर्जीवन और सांस्कृतिक स्थल विषय पर एक वेबिनार की मेजबानी संस्कृति मंत्रालय ने की है। तो संस्कृति मंत्री कौन है? तो संस्कृति मंत्री हैं प्रहलाद सिंह पटेल। मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है? तो रमेश पोखरियाल निशंक। सूचना एवं प्रसारण मंत्री कौन है? तो प्रहलाद सिंह पटेल सूचना और प्रसारण मंत्री हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन है, किस संगठन ने चैलेंज कोविड नाइन्टीन प्रतियोगिता की थी? तो चैलेंज कोविड नाइन्टीन प्रतियोगिता नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन द्वारा आयोजित की गई थी। ये चैलेंज कोविड नाइन्टीन प्रतियोगिता 31 मार्च से 10 मई तक चलाया गया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चौथा क्वेश्चन है, पहली आभासी विश्व स्वास्थ्य सभा में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? यानी कि आभासी विश्व स्वास्थ्य सभा में भारत का प्रतिनिधित्व किए हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, जो कि हेल्थ मिनिस्टर भी हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पांचवा क्वेश्चन है, किस देश ने सामाजिक दूरी को बनाए रखने में मदद के लिए I feel you bracelet विकसित किया है? तो I feel you bracelet Italy के द्वारा विकसित किया गया है। अब जान लेते हैं इटली के बारे में कुछ। तो इटली के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है सर्जियो माट्रेला और इन इटली इटली के कैपिटल रोम है और इसके प्राइम मिनिस्टर हैं जी सोपे कॉन्टे। जी सोपे कॉन्टे इसके क्या हैं? प्राइम मिनिस्टर हैं इटली के। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। छठा क्वेश्चन है, किस राज्य ने साइबर सुरक्षा विशिष्ट त्वरक कार्यक्रम एच ए सी के लॉन्च किया है? तो साइबर सुरक्षा विशिष्ट त्वरक कार्यक्रम एच ए सी के लॉन्च किया गया है कर्नाटका के द्वारा। अब यहाँ पे बात है कर्नाटका की, तो इसके बारे में भी जान लेते हैं।
कर्नाटका, जिसका स्थापना हुआ था एक नवंबर 1956 को। कैपिटल इसकी बेंगलुरु है, लार्जेस्ट सिटी भी इसका बेंगलुरु है। डिस्ट्रिक्ट, कुल डिस्ट्रिक्ट की बात कर ले तो थर्टी यहाँ पे कुल डिस्ट्रिक्ट्स हैं। गवर्नर यहाँ पे वाजूभाई वाला है, चीफ मिनिस्टर बी एस येदियुरप्पा है। लोकसभा के यहाँ पे अट्ठाईस सीटें हैं और राज्यसभा के यहाँ पे तेरह सीटें हैं। यहाँ का लेजिस्लेचर जो है वो बाई कैमरल है, यहाँ पे विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है। तो विधानसभा के यहाँ पे दो सौ चौबीस सीटें हैं और विधान परिषद के यहाँ पे पचहत्तर सीटें हैं। मैप पे आप देख सकते हैं कर्नाटका किस किस राज्य से इसकी सीमा लगती है, तो महाराष्ट्र से इसकी सीमा लगती है, आंध्र प्रदेश से सीमा लगती है, केरल से इसकी सीमा लगती है, तमिलनाडु से इसकी सीमा लगती है, आंध्र तेलंगाना के साथ इसकी सीमा भी लगती है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सातवां क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस 2020 का विषय क्या था? तो अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस 2020 का विषय था museum for equality, diversity and inclusion. फिर से रिपीट करते हैं, museum for equality, diversity and inclusion. तो अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस मनाया कब जाता है? तो ये हर साल 18 मई को मनाया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आठवां क्वेश्चन है, विश्व मधुमक्खी दिवस 2020 का विषय क्या है? तो विश्व मधुमक्खी दिवस 2020 का विषय है बी इंगेज्ड। अब यहाँ पे बात आई है विश्व मधुमक्खी दिवस की, तो जान लेते हैं मनाया कब जाता है। तो ये हर साल 20 मई को मनाया जाता है। 20 मई को ही क्यों मनाया जाता है? तो जो मधुमक्खी पालन के प्रमुख थे जिनका नाम था एंटो जॉन्स, उनका जन्म 20 मई को ही 1734 में हुआ था। इस वजह से विश्व मधुमक्खी दिवस 2018 से मनाया जा रहा है, इससे पहले से तो नहीं मनाया जाता है, 2018 से मनाया जा रहा है हर साल 20 मई को। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नौवां क्वेश्चन है, Wuhan diary dispatches from a quarantine city. Wuhan diary dispatches from a quarantine city के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है फांग फांग। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दसवां क्वेश्चन है, किस देश ने बंगाल की खाड़ी में चक्रवाती तूफान को अम्फान नाम दिया है? तो ये अम्फान नाम दिया गया है थाईलैंड के द्वारा। तो ये थे आज के दस इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।